Hello students, today I am going to explain chapter number 6 of class 7 which is physical and chemical changes. तो स्टूडेंट्स चैप्टर बहुत ही इजी है, ध्यान से इसको समझने की कोशिश करेंगे कि क्या होते हैं फिजिकल चेंजेस, क्या होते हैं Chemical Changes। तो अगर हम देखें हमारी डे टू डे लाइफ में बहुत सारे चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं। जैसे कि अगर आप एक ग्लास वाटर लेते हैं, उसमें शुगर मिला देते हैं तो हम उसको डिसॉल्व कर देते हैं, तो ये भी एक क्या है, चेंज है। या फिर एक हम मेटल रोड लेते हैं, उसको बीट करते हैं तो भी हम उसके शेप में, राइट, हम क्या देखते हैं, कुछ चेंजेस देखते हैं, तो ये भी क्या है, एक चेंज है। अगर मैं एक आइस क्यूब लेती हूँ और आइस क्यूब को थोड़ी देर के लिए बाहर फ्रिज से रख देती हूँ तो मैं क्या देखती हूँ, आइस क्यूब मेल्ट हो जाती है किसमें, लिक्विड में, यानी कि स्टेट में बदल, मतलब उसका स्टेट चेंज हो जाता है, राइट। तो इस तरह से बहुत सारे चेंजेस हैं जो हमें देखने को मिलते हैं। तो अब हम डिस्कस करते हैं इन चेंजेस में कौन से फिजिकल होते हैं, कौन से केमिकल, ये हमें कैसे पता चलता है। तो आइए समझते हैं हम इनकी कुछ physical properties on the basis of physical property में क्या-क्या इंक्लूड रहता है। इसमें इंक्लूड रहता है size, shape, colour and state. State क्या होते हैं, सॉलिड, लिक्विड एंड गैसेस। जैसे कि हम बात कर रहे थे आइस बदला किसमें, लिक्विड में, राइट। तो सॉलिड से किसमें बदल गया, लिक्विड स्टेट में। अब लिक्विड को गर्म कर देंगे, किसमें बदल जाएगा, गैसेस स्टेट में, राइट। तो फिजिकल चेंज में अगर हम प्रॉपर्टीज देखें तो क्या होता है, फिजिकल चेंज का मतलब होता है कि कोई भी ऐसा चेंज, राइट, जिसमें उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी में चेंज आ जाए, या फिजिकल प्रॉपर्टीज में चेंज मतलब उसके साइज में चेंज आ जाए, उसके कलर में चेंज आ जाए, उसके शेप में चेंज आ जाए। तो इस तरह के चेंजेस में अगर कोई भी चेंज आता है, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में कोई भी चेंज आता है, तो हम कहते हैं वो क्या है, एक फिजिकल चेंज। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताई गई है कि जो फिजिकल चेंज होता है ना, वो रिवर्सिबल होता है। रिवर्सिबल जैसे आइस से बदला लिक्विड में, तो मैं क्या देखूंगी, लिक्विड को अगर दोबारा फ्रिज में रख देती हूँ तो किस में बदल जाएगा, आइस में, राइट। तो ये क्या है, एक रिवर्सिबल चेंज है। इसके अंदर कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता है, ये आपस में ही इंटरचेंज होके दूसरी फॉर्म में बदल रहा है, राइट। तो physical change are usually reversible, so no new substance is form. तो it is a same substance but with change physical property. ये सेम सब्सटेंस होता है, बस इसकी प्रॉपर्टी में चेंज आ जाता है, राइट। तो ये था हमारा फिजिकल चेंज। अब देखते हैं Chemical Change क्या होता है।
तो स्टूडेंट्स, केमिकल चेंज होता है वो चेंज जिसमें एक या एक से ज़्यादा सब्सटेंसेस बनते हैं। जैसे कि किसी भी केमिकल रिएक्शन को आप ले सकते हो। मान लेते हैं हम कि मैग्नीशियम को मैंने ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाया और मुझे मिल गया मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो क्या देखा हमने, यहाँ एक केमिकल रिएक्शन हो रही है, इसमें एक सब्सटेंस नया बन रहा है, right, new substance is formed and this is not reversible change, right. तो जैसे कि वो केमिकल सब्सटेंसेस, केमिकल चेंजेस में हमने देखा था कि वो कैसा था स्टूडेंट्स, वो कैसा, सॉरी फिजिकल चेंज कैसा था, एक रिवर्सिबल चेंज था, बट केमिकल चेंज एक इरिवर्सिबल चेंज वाला है, राइट। जैसे कि हम एग्जाम्पल देख लेते हैं, अगर मैं एक लकड़ी को जलाती हूँ तो लकड़ी को जलाने पर हमें कुछ उसके पार्टिकल्स, कुछ राख मिल जाती है, तो क्या मैं राख को दोबारा से लकड़ी में बदल सकती हूँ? नहीं, तो ये इरिवर्सिबल हुआ। तो इस तरह से केमिकल चेंज की ये प्रॉपर्टी हमने देखी। अब केमिकल चेंजेस में ना कुछ रिएक्शंस इन्वॉल्व होती हैं, केमिकल रिएक्शन, जिनको आपकी एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक में कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शंस को डिस्कस किया गया है जो एग्जाम में भी पूछी जा सकती हैं, तो उन्हीं रिएक्शंस को समझने की कोशिश करते हैं। तो उनमें से स्टूडेंट्स हमारी पहली रिएक्शन है मेटालिक ऑक्साइड। मतलब कि अगर हम किसी मेटल को रिएक्ट करते हैं in the presence of oxygen तो वो मेटल ऑक्साइड बना देता है, राइट। तो जैसे कि मेटल हमने ले लिया कि मैग्नीशियम को जब हम रिएक्ट करते हैं ऑक्सीजन के साथ तो ये हमें दे देता है मैग्नीशियम ऑक्साइड, MgO, right. तो मैग्नीशियम ऑक्साइड हमें दे दिया तो क्या हो गया है, केमिकल रिएक्शन हो गई है, एक नया सब्सटेंस फॉर्म हो गया है ऑक्साइड ऑफ मैग्नीशियम। तो इसको हम बोलते हैं एक रिएक्शन, केमिकल रिएक्शन। कहाँ है केमिकल रिएक्शन? ये है हमारी केमिकल रिएक्शन। और प्रोडक्ट जो फॉर्म हुआ वो ऑक्साइड ऑफ मैग्नीशियम का हुआ। प्रोडक्ट क्या होता है स्टूडेंट्स? ये वाला होता है प्रोडक्ट जो राइट साइड में रहता है एरो के, ये वाला होता है रिएक्टेंट, राइट। और बीच में एरो ही लगाना है, ध्यान रखेंगे रिएक्शन लिखते हुए। अब हमारी जो रिएक्शन हमने देखी, इस रिएक्शन में हमारे पास मेटालिक ऑक्साइड आया, यानी कि मेटल ऑक्साइड मैग्नीशियम ऑक्साइड आया। तो अगर हम मेटल ऑक्साइड को फर्दर रिएक्ट करवाते हैं वाटर के साथ तो ये मेटल और हाइड्रोक्साइड देता है। जैसे कि MgO हमारे पास आया था, उसको हमने वाटर के साथ रिएक्ट करवाया तो हमारे पास आंसर आ गया magnesium hydroxide MgOH twice. ये रिएक्शन है हमारी, राइट। तो हमने देखा कि फर्दर हमने रिएक्ट करवाया तो हमें मेटल हाइड्रोक्साइड मिल गया। और स्टूडेंट्स जो मेटल हाइड्रोक्साइड है ना, ये बेसिक नेचर में होता है। इसको कैसे टेस्ट कर सकते हैं? लिटमस पेपर की हेल्प से। रेड लिटमस पेपर अगर बदल जाएगा ब्लू में तो इसका मतलब ये क्या है, एक ये है एक बेसिक नेचर का, राइट। अगर लिटमस पेपर ब्लू से रेड में होता तो ये एक एसिडिक नेचर होता, बट अभी ये एक बेसिक नेचर है क्योंकि ये रेड से ब्लू में कन्वर्ट हुआ है। Now another important reaction is reaction between baking soda and vinegar. This is very important reaction because this is uh, a journal reaction which is used in kitchen also, right? जैसे किचन में विनेगर यूज़ किया जाता है, बेकिंग सोडा यूज़ किया जाता है। तो अगर हम विनेगर, विनेगर होता है सिरका, राइट। आपकी मदर से पूछना, सिरका पिकल बनाने में भी यूज़ करते हैं, बहुत सारी चीज़ें बनाने में विनेगर का यूज़ किया जाता है। तो इसका नाम होता है एसिटिक एसिड। और बेकिंग सोडा का यूज़ किया जाता है जैसे कुछ भी बेकिंग आइटम्स को बनाने के लिए, केक एटसेट्रा बनाने के लिए। तो बेकिंग सोडा हो गया, उसका नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट, राइट। तो सोडियम बाइकार्बोनेट को जब एसिटिक एसिड के साथ रिएक्ट करवाया जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है, साथ में कुछ अलग प्रोडक्ट्स भी रिलीज होते हैं। तो हमने देखा कि जब विनेगर ने रिएक्ट किया बेकिंग सोडा के साथ तो कार्बन डाइऑक्साइड निकला। तो अगर मैं कार्बन डाइऑक्साइड को इसको फर्दर रिएक्ट करवाती हूँ लाइम वाटर के साथ, लाइम वाटर का फॉर्मूला होता है सी ए ओ एच का ट्वाइस, ठीक है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो सी ए ओ एच ट्वाइस को लाइम वाटर भी बोला जाता है। इसको कार्बन डाइऑक्साइड के साथ जब हम रिएक्ट करवाते हैं तो हमें आंसर मिलता है calcium carbonate plus H two O, C A C O three plus H two O, right. तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शंस। तो इन रिएक्शंस को देखते हुए हमने कुछ ऑब्जर्वेशन की, हमें बताया गया ऑब्जर्वेशन की हेल्प से कि जो केमिकल चेंज होते हैं ना, उसके अंदर लाइट भी एब्जॉर्ब हो सकती है या हीट भी एब्जॉर्ब हो सकती है या इवॉल्व हो सकती है जब केमिकल रिएक्शंस होती हैं, राइट। और जब केमिकल रिएक्शन होती है कुछ साउंड्स भी प्रोड्यूस हो सकती है, जैसे पॉप साउंड। अगर हाइड्रोजन गैस है तो पॉप साउंड से हमें पता लगेगा ये हाइड्रोजन गैस है। सिमिलरली जो प्रोडक्शन ऑफ गैसेज हैं, प्रेसिपिटेट्स हैं, जैसे कि अलग-अलग गैसेस का प्रोडक्शन होना या कुछ प्रेसिपिटेट्स मिल जाना, तो ये भी एक केमिकल चेंज का ही एक ऑब्जर्वेशन है। या फिर प्रोडक्शन ऑफ स्मेल, अलग गैस की अलग स्मेल होती है, जैसे हाइड्रोजन गैस की बहुत ही बेकार सी स्मेल होती है, तो इस तरह से प्रोडक्शन ऑफ स्मेल्स भी होती हैं। कलर चेंज में आकर अलग-अलग कलर भी बदल जाता है, जैसे, अ, ये chemical blue litmus paper red में आ गया, रेड लिटमस पेपर ब्लू में आ गया, तो कलर चेंज भी क्या होता है, केमिकल चेंज ही होता है। तो स्टूडेंट्स, अब एक रस्टिंग जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारे रिएक्शन है इस चैप्टर के अंदर, तो रस्टिंग क्या होता है, यानी जंग लगना। अगर आयरन नेल को हम छोड़ देते हैं कुछ दिनों के लिए, अ, अ, यहाँ पर, अ, एटमॉस्फेयर में, जो हमारी एटमॉस्फेयर है उसके अंदर ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है और कुछ हमारा मॉइस्चर प्रेजेंट होता है, तो ये क्या करता है, उस मॉइस्चर से और इस ऑक्सीजन से रिएक्ट कर लेता है आयरन, और रिएक्ट करने के बाद स्टूडेंट्स बना देता है एक लेयर, रेड कलर की लेयर। तो वो रेड कलर की जो लेयर होती है ना, वही क्या होता है, रस्ट होता है, राइट। तो रस्ट का फॉर्मूला अगर हम देखें तो F E two O three dot N H two होता है और इसकी रिएक्शन अगर हम देखें तो F E plus O two changes into F E two O three और इसको बैलेंसिंग करके लिखा गया है यहाँ पर, right. Four F E plus three O two changes into two F E two O three. तो ये थी स्टूडेंट्स हमारी रस्टिंग की रिएक्शन और रस्ट का formula F E two O three dot N H two O. Now the next very important concept which is galvanization. अब गैल्वनाइजेशन क्या होता है स्टूडेंट्स, जब हमारे रोड को या किसी आयरन को जंग लग गया है तो हम क्या करते हैं, एक प्रोसेस करते हैं। हम आयरन में जंग ना लगे, हम उसके ऊपर एक लेयर डिपॉजिट कर देते हैं जिंक की, ताकि हमारी आयरन को जंग ना लगे। तो उसी प्रोसेस को गैल्वनाइजेशन बोला जाता है। जैसे जितने भी हमारे आयरन पाइप्स होते हैं ना, उनको गैल्वनाइज किया जाता है ताकि जंग ना लग जाए, राइट। अब एक क्रिस्टलाइजेशन, क्रिस्टलाइजेशन होता है क्रिस्टल्स को सेपरेट कर देना उसके सोल्यूशन से। सपोज कोई process of separation of salts है, मतलब ये बोलता है कि एग्जैक्टली क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है, ये एक प्यूरिफिकेशन टेक्निक होती है और ये प्यूरिफाई करता है सी वाटर को और सेपरेट कर देता है क्रिस्टल फ्रॉम इम्प्योर सैंपल, यानी कि इम्प्योर सैंपल सी वाटर हो गया, उसको हमने क्या किया, एक प्यूरिफिकेशन टेक्निक की हेल्प से प्योर किया और सेपरेट कर दिए क्रिस्टल्स, और इसी को हम कहते हैं क्रिस्टलाइजेशन। तो ये था स्टूडेंट्स हमारा chapter physical and chemical change of class seven, chapter number six.